अस्सलामुलेकुम तो यारों कैसे हो तो इस वीडियो में आप लोग को वीवो वी 20 SE के बारे में बताने वाला हूँ मैं आप लोग को बताऊंगा इसकी प्राइज स्पेसिफिकेशन और क्या आप लोग को वीवो वी 20 SE बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए मैं आप कोडिफिकेशन आ जाए और 90% लोग मेरी वीडियोस तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब ने करते हैं तो प्लीज यार वीडियो को लाइक भी जरूर करें सब्सक्राइब भी जरूर करें और आज का जो वीडियो का लाइक तारगेट है वह स्टीफ वान एड़ंड़ ला अब अगर हम इसको design वाइस देखे ना तो वेसे no doubt काफी जबरदस हमें इसमें design देखने को मिलेगा और हमें plastic bay की provide की गई है और आप लोग इसमें दो colors देखने को मिलते हैं एक हमें blue color देखने को मिलेगा और दूसरा में black color देखने को मिलेगा और colors के साफ से design वाइस यह smartphone वे और अगर हम वेसे display side से देखना तो display वाइस तो यह smartphone हमें काफी जबरदस देखने को मिलेगा और अगर हम देखना तो इसमें आप लोगो water drop नोच देखने को मिलेगी और इसके लावा अगर हम इसके processor के बारे में बात करें ना तो इसमें स्रेंट ड्रेगन का 665 processor देखने को मिलते हैं में जो सेंसर है वो हमें 48 मेगा पिक्सल का देखने को मिलेगा दूसरा में 8 मेगा पिक्सल का अल्टरा वाइड एंगल सेंसर देखने को मिलेगा और तीसरा में 2 मेगा पिक्सल का देप सेंसर देखने को मिलेगा और इसी के साथ अगर हम इसकी बेटरी के बारे में करेना तो इसमा में Android 10 देखने को मिलेगा जो के front touch OS 11 के साथ देखने को मिलेगा आप लोगों इसमें in display fingerprint scanner देखने को मिलेगा dedicated screen slot देखने को मिलेगी और 3.5 mm jack भी हमें देखने को मिलेगा तो यारो यह थी यार Vivo V20 SE की specification अब specifications वाइद यह smartphone जबरदस हमें देखने को मिलता है और सभी smartphone अच्छे होते हैं लेकिन price decide करती ही कि यह smartphone कैसा है अब अगर हम देखना है तो price take के साब से यह smartphone बिल्कुल भी value for money नहीं है और इसलिए अब हमें यही processor देखने को मिलता है लेकिन उसमें यह अच्छी बात है कि उसमें सुपर MLA display देखने को मिलती है और कम price में मैं देखने को मिलती है तो इसलिए मैं आप लोगो यही recommend करूँगा इसमें fingerprint scanner in display देखने को वीडियो में ऐसे ही अपना ख्याल रखोना आर्फी अमानिल्ला पागिस्तान जिन्दा बात